हेलो बच्चों, मैं Priyanka Jangid nav bharti परिवार में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे कक्षा चार का पाठ छः, चतुर चित्रकार। प्रस्तुत कविता के कवि है राम नरेश त्रिपाठी जी और इस कविता के दो पात्र हैं, शेर और चित्रकार। अब हम आगे राम नरेश त्रिपाठी जी जो हमारे इस कविता के कवि हैं उनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानेंगे। राम नरेश त्रिपाठी जी का जन्म 4 मार्च अठारह सौ नवासी को हुआ था। 16 जनवरी उन्नीस सौ बासठ में उनकी मृत्यु हुई थी। hindi भाषा के पूर्व छायावाद युग के वे कवि थे। कविता, कहानी, उपन्यास, जीवनी, संस्मरण, बाल साहित्य सभी पर उन्होंने अपनी कलम चलाई। अपने बहत्तर वर्ष के जीवन काल में उन्होंने लगभग सौ पुस्तकें लिखी। वह गांधी के और जीवन और कार्यों से अत्यंत प्रभावित थे। अब है हमारा पाठ चतुर चित्रकार। इस कविता में कवि ने नदी किनारे बैठ चित्रकार के बारे में कुछ बातें बताई है। जो सुनसान जगह में अकेले में बैठकर चित्र बना रहा था, तभी वहां अचानक शेर आ जाता है, यानी यमराज का मित्र आ जाता है और उसे देखकर चित्रकार बहुत डर जाता है। आइए आगे हम पढ़ेंगे चित्रकार किस तरह अपनी सूझबूझ और चतुराई से शेर को शेर को मात देता है, शेर से बचकर निकलता है। चित्रकार सुनसान जगह में बना रहा था चित्र, इतने ही में वहां आ गया यम राजा का मित्र। उसे देखकर चित्रकार के तुरंत उड़ गए होश, नदी पहाड़ पेड़ पत्तों का रहना गया कुछ जोश। एक चित्र एक चित्रकार था जो सुनसान जगह अकेले में चित्र बना रहा था, तभी वहां अचानक एक शेर आ जाता है। उसे देखकर चित्रकार बहुत डर जाता है। शेर को देखकर चित्रकार इतना डर जाता है कि वो नदी पहाड़ पेड़ पत्तों का सभी भूल जाता है जिसका वह चित्र बनाने आया था। फिर उसको कुछ हिम्मत आई, देख उसे चुपचाप बोला, सुंदर चित्र बना दूं, बैठ जाइए आप। उकड़ू मुकड़ू बैठ गया वह सारे अंग बटोर, बड़े ध्यान से लगा देखने चित्रकार की अब ओर।
अब शेर चुपचाप खड़ा था, तभी चित्रकार ने कुछ हिम्मत और कुछ साहस दिखाया। फिर चित्रकार उस शेर से कहता है कि आप यहाँ बैठिए, मैं आपका सुंदर चित्र बना देता हूँ। यह सुनकर शेर चुपचाप बैठ गया। यह देखकर चित्रकार का डर थोड़ा सा कम हो जाता है। फिर शेर चित्र बनवाने के लिए अच्छी तरीके से बैठ जाता है और चुपचाप और चुपचाप शेर चित्रकार की ओर देखने लगता है। चित्रकार ने कहा, हो गया आगे का तैयार, अब मुंह आप उधर कर ली करिए जंगल के सरदार। बैठ गया पीठ फिराकर चित्रकार की ओर, चित्रकार चुपके से खिसका जैसे कोई चोर। फिर चित्रकार शेर से शेर को कहता है कि आपके आगे के हिस्से का चित्र बनकर तैयार हो चुका है, इसीलिए जंगल के सरदार अर्थात जंगल के राजा अब दूसरी ओर मुंह कर कर बैठ जाइए। फिर वह शेर की दूसरी तरफ मुंह कर कर बैठ जाता है और शेर पीठ फिराकर चित्रकार की ओर कर लेता है। अब जब चित्रकार को अच्छा मौका मिल जाता है चुपचाप शेर से बचकर भागने का, जैसे कोई चोर चोरी कर कर भागता है चुपचाप बिना आहट के, तो चित्रकार मौका पाकर चुपचाप से खिसकने लगता है। बहुत देर तक आंख मूंद कर पीठ घुमाकर पीठ घुमाकर शेर बैठे बैठे लगा सोचने, इधर क्यों हुई देर। झील किनारे नाव लगी थी, एक रखा था बांस। चित्रकार ने नाव पकड़ कर ले जब नाव पकड़ कर ली जी भर की सांस। दूसरी तरफ शेर बहुत देर तक पीठ घुमाकर आंख बंद करके बैठा रहता है और सोचता है कि चित्र बनाने में इतनी देर कैसे लगी। और चित्रकार अपनी सूझबूझ व चतुराई और साहस से झील किनारे जो नाव लगी हुई थी उसमें एक बांस भी लगी हुई थी, उस नाव में बैठ बैठ कर चला जाता है और राहत की सांस लेता है कि वह शेर से बचकर निकल गया।
जल्दी जल्दी नाव चलाकर निकल गया वह दूर, इधर शेर था धोखा खाकर झुंझलाहट में चूर। शेर बहुत खिसियाकर बोला, नाव जला, नाव जरा ले रोक, कलम और कागज तो ले जा रे कायर डरपोक। अब चित्रकार जल्दी जल्दी नाव चलाकर कुछ दूर पहुंच जाता है। तब शेर धोखा खाकर गुस्से से चिल्लाकर बोलता है कि जरा नाव को रोक ले, कागज और कलम तो ले जा रे कागज और कलम ले जा रे कायर डरपोक कहीं के। चित्रकार ने कहा, तुरंत ही रखिए अपने पास, चित्रकला का आप कीजिए जंगल में अभ्यास। अब जब शेर से बचकर राहत की सांस लेता है चित्रकार, तो तुरंत शेर को जवाब देता है कि अब आप ही कलम और कागज कागज को अपने पास रखो और चित्रकार चित्रकला का जंगल में अभ्यास करो या चित्र बनाओ बैठे बैठे। अब देखते हैं हम शब्द बोध। यमराज मृत्यु का देवता, आंख मूंद कर, आंख बंद करके, कायर डरपोक, उकड़ू मुकड़ू शरीर को मोड़ तोड़कर, धोखा दगा या विश्वासघात, अभ्यास प्रयत्न, झुंझलाहट एक खिंच जाना और चिढ़ जाना। अब है व्याकरण बोध। नीचे लिखे गए नीचे लिखे शब्दों के दो समानार्थक शब्द लिखिए। जो नीचे शब्द दिए ना, उनके दो समानार्थक शब्द लिखने हैं। जैसे कि अब है, अब हम, हम ये जानेंगे समानार्थक शब्द होते क्या है या हम समानार्थक शब्द किसे कहते हैं। वे शब्द जिनका अर्थ एक समान होता है उन्हें समानार्थक शब्द कहलाते हैं। समानार्थक शब्द को हम पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं। पर्याय का अर्थ है समान तथा वाची का अर्थ है बोले जाने वाले, अर्थात समान बोले जाने वाले शब्द हम पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे नदी का सरिता सलीला, पहाड़ का पर्वत गिरी, पेड़ पादप वृक्ष, आँख का नयन और नेत्र। अब पांचवा क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, पढ़िए और समझिए और लिखिए। पहला, जो चित्र बनाए चित्र प्लस कार यानी चित्रकार। दूसरा, जो मूर्ति बनाए, मूर्ति प्लस कार मूर्तिकार। जो गीत लिखे, गीत प्लस कार यानी गीतकार। चौथा, जो कहानी लिखे, कहानी प्लस कार यानी कहानीकार। अब है कविता में, अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। कविता में से नीचे लिखे शब्द के तुकांत शब्द चुनकर लिखिए। अब आप जानेंगे तुकांत शब्द होते क्या हैं। हाँ, तुम एक शब्द लिख दिया, अब उसको देखकर आप ये जान नहीं पाओगे कि तुकांत शब्द होते क्या है। तो पहले हम तुकांत भाषा की पर, तुकांत शब्द की परिभाषा देखते हैं। जब किसी पद्य या कविता की पंक्ति का आखिरी अक्षर की मात्रा सभी पंक्तियों के समान होती है तो उसे क्या कहते हैं हम? तुकांत शब्द कहते हैं। क्या तो मात्रा मात्रा समान होगी या फिर लास्ट का अक्षर समान होगा। चलिए अब हम आगे देखते हैं। पहला था चित्र, उसका क्या हो जाएगा? मित्र। शेर का खैर, दूर का दूत, तैयार यार, जोश होश, बांस सांस, पास आस, डरपोक। अब इसमें डरपोक का क्या होगा? रोक या टोक। डरपोक का अर्थ निकल रहा है ना उसमें, रोक या टोक, कुछ आवाज मैच हो रही है ना। जैसा कि बच्चों आपने देखा कि किस प्रकार इस कविता में चतुर चित्रकार की, जैसा कि आपने देखा एक चित्रकार ने कैसे अपनी सूझबूझ साहस से शेर से जो खतरनाक जंगली जानवर होता है उसको मात देकर कैसी अपनी समझदारी से उसने काम लिया है। इसी तरह बच्चों हमें मुसीबत में समझदारी से काम लेना चाहिए। आज हमने इस कविता के माध्यम से साहस के बारे में भी जाना है। अगली वीडियो में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।